सो हेलो दोस्तों, welcome back to my YouTube channel. So दोस्तों एंड आज की इस वीडियो में मैं आप लोग को बताने वाला हूं दोस्तों कि आप यदि जुलाई महीने में अपने रुपये के इन्वेस्ट करते हैं पोस्ट ऑफिस में तो फिर जुलाई महीने में आपको क्या रेट ऑफ इंटरेस्ट मिलेगा। सो दोस्तों पोस्ट ऑफिस की तरफ से एक्सपेक्टेड ब्याज दर जो कि आ चुका है जो जुलाई महीने में आप लोग को मिलेगा। सो दोस्तों क्या मिलेगा सारा कुछ आप लोग को आज की इस वीडियो में मैं आप लोग को बताने वाला हूं। सो आपको करना है क्या, आपको इस वीडियो को फुल वॉच करना है। दोस्तों आप यदि इस वीडियो को फुल वॉच कर लेते हैं तो फिर आपको पता चल जाएगा कि जुलाई महीने में पोस्ट ऑफिस में कौन सा स्कीम में कितना परसेंट रेट ऑफ इंटरेस्ट मिलेगा। सो दोस्तों एंड आइए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले आप लोग से एक ही रिक्वेस्ट है कि अभी तक जो, जो मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए दोस्तों सब्सक्राइब कर दें एंड बेल आइकन घंटी को प्रेस कर दें। दोस्तों आइए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों सबसे पहले आप यहाँ पे देख सकते हैं मैं यहाँ पे पोस्ट ऑफिस का ऑफिशियल वेबसाइट को ओपन कर लिया हूँ। सो आपको मैं दिखाता हूँ कि आखिर कौन सा स्कीम में आपको कितना रेट ऑफ इंटरेस्ट मिलेगा यदि आप जुलाई महीने में अपने रुपये के इन्वेस्ट करते हैं तो। सो दोस्तों सबसे पहले यहाँ पे मैं स्कीम का टेबल ओपन कर लेता हूँ, उसके बाद आप लोग को दिखाता हूँ। सो दोस्तों एंड आप यहाँ पे देख सकते हैं मैं यहाँ पे पोस्ट ऑफिस के जितने भी स्कीम है, जितने भी स्कीम में अपडेट आएगा जुलाई महीने में, वो सारा का सारा स्कीम यहाँ पे मैं ओपन कर लिया हूँ। सो दोस्तों आप देख सकते हैं पोस्ट ऑफिस में यदि आप जुलाई महीने में इन्वेस्ट करते हैं तो फिर आपको कितना परसेंट रेट ऑफ इंटरेस्ट मिलेगा। सो दोस्तों यहाँ पे मैं एक नंबर में बात करता हूँ जो कि है पोस्ट ऑफिस सेविंग्स स्कीम। दोस्तों पोस्ट ऑफिस सेविंग्स स्कीम में यदि आप अभी अपने रुपये के इन्वेस्ट करते हैं तो आपको 4.00% रेट ऑफ इंटरेस्ट एनुअली आपको मिलेगा। सो दोस्तों एंड आप यदि इसमें जुलाई महीने में इन्वेस्ट करते हैं तो जुलाई महीने में भी आपको 4.00% ही मिलेगा। सो दोस्तों नेक्स्ट यहाँ पे मैं बात करता हूँ, मान लीजिए आप यदि एक साल का टाइम डिपॉजिट कराते हैं, यानी कि आप यदि एक साल का फिक्स्ड डिपॉजिट कराते हैं तो 6.90% आपको अभी मिल रहा है और जुलाई महीने में यदि आप इन्वेस्ट करते हैं तो फिर आपको 7.00% रेट ऑफ इंटरेस्ट मिलेगा। सो दोस्तों एंड ये हो गया एक साल के लिए। और आप यदि दो साल का फिक्स्ड डिपॉजिट कराते हैं तो फिर अभी आपको 7.00% रेट ऑफ इंटरेस्ट मिल रहा है। लेकिन दोस्तों आप यदि जुलाई महीने में इन्वेस्ट करते हैं तो भी आपको 7.00% रेट ऑफ इंटरेस्ट क्वार्टरली आपको मिलेगा। सो दोस्तों एंड उसका नेक्स्ट यहाँ पे मैं बात करता हूँ, आप देख सकते हो दोस्तों मैं यहाँ पे नेक्स्ट बात करता हूँ तीन साल के लिए। दोस्तों आप यदि तीन साल का फिक्स्ड डिपॉजिट कराते हैं पोस्ट ऑफिस में तो अभी आपको 7.10% रेट ऑफ इंटरेस्ट मिलेगा। लेकिन दोस्तों आप यदि जुलाई महीने में इन्वेस्ट करते हैं तो आपको 7.10% ही रेट ऑफ इंटरेस्ट मिलेगा।
सो दोस्तों एंड उसके बाद नेक्स्ट यहाँ पे मैं बात करता हूँ जो कि है फाइव ईयर्स टाइम डिपॉजिट, यानी कि दोस्तों पाँच साल का आप यदि फिक्स डिपॉजिट कराते हैं पोस्ट ऑफिस में जुलाई महीने में, तो अभी यदि आप इन्वेस्ट करते हैं तो अभी आपको seven point fifty percent rate of interest मिलेगा। लेकिन दोस्तों आप यदि जुलाई महीने में इन्वेस्ट करते हैं तो जुलाई महीने में भी आपको सेवन पॉइंट फिफ्टी परसेंट ही रेट ऑफ इंटरेस्ट दिया जाएगा। सो दोस्तों एंड उसके बाद नेक्स्ट यहाँ पे मैं बात करता हूँ जो कि है फाइव ईयर्स रिकरिंग डिपॉजिट, यानी कि दोस्तों आप यदि पाँच साल का रिकरिंग डिपॉजिट में आप अपने रुपये के इन्वेस्ट करते हैं तो सिक्स पॉइंट सेवेंटी परसेंट अभी रेट ऑफ इंटरेस्ट आपको मिल रहा है। एंड दोस्तों आपको आगे भी सिक्स पॉइंट सेवेंटी परसेंट ही रेट ऑफ इंटरेस्ट मिलेगा, इसमें भी कोई बदलाव नहीं किया है। सो दोस्तों एंड उसका नेक्स्ट यहाँ पे मैं बात करता हूँ जो कि है सीनियर सिटीजन सेविंग्स स्कीम। दोस्तों आप देख सकते हैं आप यदि सीनियर सिटीजन सेविंग्स स्कीम में अपने रुपये के इन्वेस्ट करते हैं मई महीने में तो फिर आपको eight point twenty percent rate of interest दिया जा रहा है। लेकिन दोस्तों आप यदि जुलाई महीने में इन्वेस्ट करते हैं तो फिर आपको eight point fifty percent rate of interest दिया जाएगा। यानी कि दोस्तों आपको point thirty percent rate of interest ज़्यादा रेट ऑफ इंटरेस्ट मिलेगा यदि आप जुलाई महीने में इन्वेस्ट करते हैं तो। सो दोस्तों आप यदि पोस्ट ऑफिस में इन्वेस्ट करना चाहते हैं और आपका घर में यदि कोई बूढ़ बुजुर्ग होगा यानी कि कोई सीनियर सिटीजन है तो आप उसके नाम से इन्वेस्ट कीजिए, जिससे आपको eight point fifty percent rate of interest मिलेगा। सो दोस्तों एंड उसका नेक्स्ट यहाँ पे मैं बात करता हूँ जो कि है मंथली इनकम प्लान। दोस्तों आप यदि मंथली इनकम अकाउंट में आप अपने रुपये के इन्वेस्ट करते हैं, अभी यदि इन्वेस्ट करते हैं तो आपको seven point six seven point forty percent rate of interest मिलेगा। लेकिन दोस्तों आप यदि आप यदि जुलाई महीने में इन्वेस्ट करते हैं तो आपको सेवन पॉइंट फोर्टी परसेंट ही रेट ऑफ इंटरेस्ट मिलेगा। यानी कि दोस्तों इसमें भी कोई बदलाव नहीं किया है। सो दोस्तों एंड उसका नेक्स्ट यहाँ पे मैं बात करता हूँ जो कि है नेशनल सेविंग सर्टिफिकेट। दोस्तों आप यदि नेशनल सेविंग सर्टिफिकेट में अपने रुपये के इन्वेस्ट करते करते यदि अभी तो अभी आपको मिलेगा सेवन पॉइंट सेवेंटी परसेंट। लेकिन दोस्तों आप यदि जुलाई महीने में इन्वेस्ट करते हैं तो फिर आपको सेवन पॉइंट सेवेंटी परसेंट ही रेट ऑफ इंटरेस्ट मिलेगा, इसमें भी कोई बदलाव नहीं किया है। सो दोस्तों एंड आप देख सकते हैं आप यदि पोस्ट ऑफिस में जुलाई महीने में इन्वेस्ट करते हैं तो फिर आप सीनियर सिटीजन में अपने रुपये के इन्वेस्ट कीजिए, स्पेशली सीनियर सिटीजन के लिए रेट ऑफ इंटरेस्ट को चेंज किया गया है। सो दोस्तों आप यदि सीनियर सिटीजन स्कीम में आप अपने रुपये के इन्वेस्ट करते हैं तो आपको eight point fifty percent rate of interest दिया जाएगा। सो दोस्तों एंड आई होप आज की इस वीडियो के माध्यम से जो मैं आप लोग को समझाना चाहता था दोस्तों आप लोग को समझ में आ गया होगा। दोस्तों वीडियो अच्छा लगा होगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कमेंट शेयर करना, साथ ही साथ अभी तक जो जो मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए होंगे दोस्तों सब्सक्राइब कर दे एंड बेल आइकन घंटी को प्रेस कर दो। दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ न्यू वीडियो के साथ, कुछ नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए टाटा बाय, जय हिंद, वंदे मातरम।